नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। बढ़ती हिंसा को देखते हुए और जहां उत्तर पूर्वी इलाके में जो हिंसा भड़की थी, जहां दंगे हुए थे, वो सिख दंगों से उनकी तुलना की जाती है। ये ऐसा नरसंहार देखा गया था जहां पर कितने मासूम लोगों की जानें गई हैं। करीबन बयालीस लोग बताए जाते हैं जिन्होंने अपनी जान गंवा दी सिर्फ और सिर्फ उत्तर पूर्वी इलाकों में जो हिंसा हुई है, जहां नागरिकता संशोधन कानून के समर्थक और विरोधी आपस में भिड़ते हुए दिखाई दिए थे, जहां कपिल मिश्रा जैसे नेता वहां पर भड़काऊ बयान देते हुए नजर आए थे। वहां पर इस हिंसा के बाद संख्या बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। अब बयालीस बताया जा रहा है, अभी भी खोजबीन जारी है, हो सकता है कि आंकड़े और भी बढ़ सकते हैं। और वहां पर आठ सौ पिचासी एफ आई आर दर्ज की गई है, यानी कि ये आरोपी सिद्ध हुए हैं। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके का माहौल पूरी दिल्ली में और पूरे भारत में भी दिखाई दे रहा है, सिर्फ और सिर्फ नागरिकता संशोधन कानून के इस एक्ट के तहत। यहाँ पर सिर्फ एक ही मांग है कि इस एक्ट को ना लाया जाए, लेकिन यहाँ पर सरकार अपनी बातों से टस से मस होती हुई दिखाई नहीं दे रही। अब अमित शाह कोलकाता गए थे, वहां चुनावी दौरान के, अ, बोलते हुए नजर आए थे कि ममता बनर्जी ने कुछ नहीं किया और ममता बनर्जी की खामियों को गिनवाते हुए नजर आए थे। कोलकाता में अमित शाह की रैलियों में वही चीजें सुनाई दी जो पहले बीते दिनों कई रैलियों में सुनाई दी थी कि वो इसमें कोई बदलाव नहीं करने वाले, चाहे कुछ भी हो जाए, और वही सीन चारों तरफ देखा जा रहा है। अब हिंसा के लिए जो राय आ रही है वो हर तरफ से आ रही है, तो अब ऐसे में इसकी लहर बॉलीवुड तक पहुंचती हुई नजर आ रही है। और जरूरी भी है कि बॉलीवुड से लोग अपनी आवाज उठाएं, क्योंकि अगर आपको इतने लोग पसंद करते हैं तो आपकी आवाज को सुनना भी पसंद करेंगे और आपके कहने पर शांति का माहौल भी होगा। <clears throat> तो इस तरीके को देखते हुए बॉलीवुड के एक एक्टर हैं जावेद जाफरी, जहां वो अपनी कॉमेडी से लोगों को हंसाते रहते हैं, वहां पर उनके एक ट्वीट के जरिए एक ऐसी बात सामने आई है जहां पर सोलह आने सच कहा जा सकता है। यहां पर जावेद जाफरी ने कहा है कि जब नफरत फैलती है तो लोग अपने नफरत में इतने घुस जाते हैं कि आपकी धार्मिक किताबों को लेकर भी बुरा शब्द इस्तेमाल करते हुए भी देखे जाते हैं। यहाँ पर आम आदमी आम आदमी से तुलना नहीं करना चाहता। यहाँ राजनीतिक पार्टियां अपना उल्लू सीधा करने के चक्कर में आप लोगों को आपस में भिड़वाती हैं, आप लोगों को उकसाती हैं, गुमराह करती हैं, उनके बिना पर ही वो वोट पाती हैं। और वही चल रहा है अभी दिल्ली में भी। दिल्ली में सभी पार्टियां यहाँ पर अपना ही उल्लू सीधा करती हुई नजर आ रही हैं। यही बहकाती हैं लोगों को जिसके बिना पर हिंसा दिखाई दे रही है और यही हिंसा उत्तर पूर्वी इलाकों में देखने को मिली थी और यही हिंसा और तमाम जगह पर देखने को मिल रही है। तो ऐसे में जावेद जाफरी ने साफ तौर पर कहा है कि इन राजनेताओं के चक्कर में किसी को नहीं आना चाहिए और यहाँ पर इनकी बातों को नहीं मानना चाहिए। अब आपका क्या कहना है जावेद जाफरी के इस बयान को लेकर, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मुझे दीजिए इजाजत और ऐसी बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9 news.